पूनम भोसले का प्रश्न है, सर जी मैं कोई चक्र ध्यान नहीं करती, मैं बस आंख बंद करती हूँ और अपने माइंड में चल रहे थॉट्स को देखती हूँ। पिछले कई दिनों से रूट चक्रा में सेंसेशन फील होती है, इस बारे में कुछ बताएं सर जी। ठीक भी है पूनम, इन लोगों ने भी जो है चक्र ध्यान करे हैं, उनको जो है कुछ पावरफुल एक्सपीरियंसेस जो हैं अभी घटे हैं, कुछ हुए हैं, और बहुत सारे लोग जो हैं उसको थोड़ा नियमित रूप से जो है प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। लेकिन अभी रिसेंटली जो है, बल्कि ये बात कल या परसों की ही है कि मैंने जो चक्र ध्यान के जो मेरे Videos हैं उसको अपने च-, अपने जो चैनल से जो है उसको हटा दिया है। उसके पीछे कारण सिंपल सा ये है कि, कि कहीं आप जो है अपने आप को नुकसान ना पहुंचा दें, क्योंकि चक्रों के साथ डील करना जो है एक तरह के वो बहुत सेंसिटिव, वो एक बहुत सेंसिटिव नेचर है उसका। चक्रों के साथ जो है आप कहीं ना कहीं जब आप उसके साथ अगर कुछ भी गलत छेड़खानी हो गई तो आप शरीर से जो है बाहर हो जाएंगे। सो, इसी कारण से मुझे जो है वो चक्र ध्यान के जो, जो Videos हैं वो हटाने पड़े, क्योंकि बहुत लोग जो हैं उसमें इन्वॉल्व हो रहे थे, लोगों को जो है कुछ उस उन अनु-, अनुभवों में जो है गहरे जा रहे थे। लेकिन अगर एक भी गड़बड़ हो गई तो आप अपने शरीर में जो है वापस नहीं आ पाएंगे। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि चक्र के बारे में जो है आप अपनी तरफ से कुछ ज़्यादा मत सोचें, कुछ ज़्यादा ना करें। अच्छा ये हो कि उस, उस गुरु की प्रेजेंस में, उस व्यक्ति की प्रेजेंस में जो कहीं ना कहीं जिसका आपके प्रति एक ट्रस्ट है, जो आपको संभाल पाएगा, उस व्यक्ति के साथ अगर आप जुड़े हैं और अगर उस व्यक्ति के साथ जो है आप चक्र के अंदर जो है गहरा जाते हैं, वो ठीक है। इसलिए अभी के लिए मैं सभी लोगों को जो है ये मैसेज देना चाहता हूँ, जो भी चक्र ध्यान वगैरह जो है, जो चक्रों के साथ जो है डील करते हैं, कि इस, इस सब में जो है ना पड़े। ये बहुत सेंसिटिव है। ये चक्रास जो हैं, ये जो हैं, ये अपने आप में कहीं ना कहीं बटन है।
अगर एक भी बटन को जो है आपने कहीं ना कहीं, इसको बटन कह लें, इसको चाबियां भी कह सकते हैं, इन चाबियों को अगर खोल दें तो जीवन जो है आपका बदलना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर आपने गलत चाबी अगर आपने, आपने उसके अंदर डाल दी, उस ताले के अंदर, तो वो सिंपली जो है आपके लिए, आपके शरीर के लिए जो है चीज़ें ख़त्म कर देगा। तो मुझे इसी कारण से जो है, मुझे वो जो दो Videos जो मैंने क्रिएट की थी, वो मुझे उनको हटाना पड़ा, क्योंकि मुझे बहुत इस बात के लिए जो है मैं अवेयर हूँ इस बात को लेके कि कोई भी चीज़ जो आपके लिए जो है एक रिस्क क्रिएट कर सकती है, मैं उसको जो है बिल्कुल भी नहीं चाहूँगा कि आपके लिए वो रिस्क हो। इसलिए पूनम का जो प्रश्न है कि वो चक्र ध्यान नहीं करती है, वो सिर्फ आंख बंद करती है और अपने माइंड में चल रहे थॉट्स को देखती है, जो कि बहुत सुंदर है। लेकिन पूनम सिर्फ इतना काफ़ी नहीं है, क्योंकि जब हम अपने मन को जो है देखना शुरू करते हैं, अगर उसके पीछे जो है एक उसका जो अप्रोच है वो क्या है, अगर हमने उस अप्रोच को नहीं फॉलो किया तो हम मन के अंदर ही इन्वॉल्व हैं, हम अपने मन की, मन के बनाए हुए विचारों के साथ जो है उसके साथ इन्वॉल्व है। अब आपका मन आपको ये भी धोखा दे सकता है कि मैं विचारों को देख रहा हूँ, कि ये भी विचार ही है, कि ये विचार आ रहा है भीतर से कि मैं विचारों को देख रहा हूँ। अब आप इस विचार में फंस सकते हो। तो पूनम, वो देखना कुछ ऐसा है कि वो आपका वहां सिर्फ होना है, वहां कोई विचार नहीं होता। कुछ ऐसा कि रात को जो है आपको जो है गहरी नींद आई और आपको बहुत अच्छी नींद आई और सुबह उठ के जो है आपको एहसास हुआ कि मुझे एक बहुत गहरी नींद आई, कि भीतर कोई था देखने वाला। तो विचारों को भी देखना कुछ ऐसा ही है कि जहां पे आप सिंपली जो है आप, आपको कोई बैठ के देखना नहीं है उनको, वो ऑलरेडी भीतर एक दृष्टा बैठा हुआ है जो देख ही रहा है। जिस देखने की आप बात कर रहे हो वो तो एक तरह की अटेंटिवनेस है, और अटेंटिवनेस जो है वो जो है विचारों को नहीं देखने देती। Being attentive is not watching.
तो इंपॉर्टेंट ये है पूनम कि एक प्रॉपर जो है एक ध्यान की विधि को जो है अपने जीवन में उतारा जाए, तो फिर विचारों को देखना नहीं पड़ता, विचार दिखते हैं, क्योंकि सडनली एक डिस्टेंस क्रिएट होता है। अभी आपको लगता है कि आप अपने विचारों को देख रहे हो, तो ये बहुत एक संभावना यही है कि आपका एक विचार आपके अंदर एक क्रिएट हो गया कि जो कह रहा है कि मैं विचार को देख रहा हूं, तो वो भी एक विचार ही है। तो फिर उसके बाद बोलते हो कि रूट चक्रा में सेंसेशन फील होती है, इस बारे में कुछ बताएं सर। देखो, रूट चक्रा जो है हमारी, अ, स्टेबिलिटी को बताता है, हमारी सिक्योरिटी का चक्र है। और हो सकता है कि अगर वो जो सेंसेशन है उसको भी कहीं ना कहीं गहरे में देखना पड़ेगा कि इसको भी लोग जो है क्रिएट कर सकते हैं, उस, इसको भी लोग जो है अपने अंदर एक काल्पनिक जगत में जो है प्रवेश कर सकते हैं। तो ये भी तुम्हारी कल्पना भी हो सकती है कि सच में ये वाइब्रेशन हो रही है कि नहीं हो रही। हमें पता नहीं चलता, बहुत सेंसिटिव लाइन है, एक बहुत पतली सी रेखा है, पता ही नहीं चलता कि कब जो है हम उस कल्पना के जगत में प्रवेश कर जाते हैं। इसलिए मेरा सभी से जो है कहीं ना कहीं जो एक, एक शुरुआत में सभी के लिए मेरे लिए एक अंदर से एक ही बात रहती है कि अगर हम जो है SpiritualPath को शुरू कर रहे हैं, अगर हम अपने जो है अध्यात्म के रास्ते को शुरू कर रहे हैं, तो शुरुआत करें योग से शुरुआत करें। जो योग के जो आसन है, जो कि एक बेसिक जो शरीर से जो शुरू होते हैं, और 12 आसन हैं जो कि बहुत अपने आप में कहें कि बेसिक आसन हैं, उनसे जो है हमें अपनी यात्रा शुरू करनी है। क्योंकि जब हम शरीर के साथ जो है, जब हम आसन में उतरते हैं, तो बहुत सारी जो है कल्पना के जो है वो पार जाना शुरू हो जाते हैं। कल्पना जो है हमारे जीवन से कहीं ना कहीं हट जाती है, हम प्रैक्टिकलिटी में उतरते हैं। तो आपका मन जो है बहुत बार आपको धोखे में ले जाता है, आपको सिंपली एक तरह की कल्पना के जगत में ले जाता है, और कल्पना के, कल्पना के जगत में जो है स्पिरिचुअलिटी नहीं घट पाती। वहाँ पे सिंपली जो है आप एक अच्छा एक सपना देखना शुरू कर सकते हैं कि मैं स्पिरिचुअल हूँ, कि मैं विचारों को देख रहा हूँ, कि मैं दृष्टा हूँ, कि मैं एक आध्यात्मिक व्यक्ति हूँ। ये सब कुछ जो है कल्पना के जगत में हो, होना शुरू हो जाता है। जब कुछ असली जब आपके जीवन में घटता है, वहां पे तो कोई पीछे बैठा ही नहीं होता बताने के लिए। भक्त को नहीं पता कि वो भक्त है, ध्यानी को नहीं पता कि वो ध्यानी है।
वो सिंपली जो है उसको जी रहा होता है। जब भक्त को लगता है कि वो वो भक्त है, जब ध्यानी को लगता है वो ध्यानी है, तो ना वो भक्त है ना वो ध्यानी है, वो सिर्फ विचार है वहां पे, वहां पे सिर्फ एक कल्पना है। तो पूनम, देखना तो विचारों को तो दिखने, देखना है और दिखने चाहिए, लेकिन उसके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि उसका अप्रोच सही हो। ऐसा नहीं है कि एक दिन तुम बैठो और सोचो, डिसाइड करो कि भी चलो ठीक है भाई मैं अपने विचारों को देखूंगी। वो विचारों को नहीं देखोगे, ये भी एक विचार ही है। तुम विचार में ही संलग्न हो जाओगे और सपने में प्रवेश कर जाओगे। अभी जिस तरह की जो है हमारे जो शरीर और मन की जो स्थिति है, जितना हम संसार में इन्वॉल्व होते हैं उतना हमारी ऊर्जा जो होती है डिजायर्स के अंदर जो है फंसी होती है, जो कि हमारे विचारों के साथ जुड़ी होती है। उतने ही ज़्यादा विचार हमारे जीवन में होते हैं। लेकिन जब हम अपने जीवन में साधना शुरू करते हैं, जब अपने शरीर और मन के ऊपर जो है काम करना शुरू करते हैं, तो एक ऐसी स्थिति आनी शुरू होती है कि जो ऊर्जा है वो डिज़ायर से जो है फ्री होनी शुरू हो जाती है और वो तुम्हारे पास जो है वापस आनी शुरू हो जाती है। वो शक्तियां तुम्हें जो है वापस आनी शुरू हो जाती है। और जैसे जैसे वो ऊर्जा जो है बढ़नी शुरू होती है, फिर विचारों को देखना नहीं पड़ता, विचार दिखते हैं। एक व्यक्ति जिस जो ऑलरेडी विचारों में है और वो विचार वो सोचे कि मुझे विचारों को देखना है, तो वो विचार ही कर रहा है। तो इस तरह से जो है बहुत बारी जो है हम अपने आप को धोखा देते हैं। पूनम, इंपॉर्टेंट ये है कि प्रैक्टिकलिटी में उतरना है, कुछ प्रैक्टिकल करना पड़ेगा, कुछ जो है अपने जीवन और अपने जो है जीवन के साथ कुछ बदलाव लाना पड़ेगा, शरीर और मन के ऊपर जो है काम करना पड़ेगा। इसलिए योग की जो है बहुत बेसिक टेक्निक्स हैं, उसको जो है फॉलो किया जाए, जिसको हम कहें हठ योग के जो आसन है, जो कि बारह आसन है, उसको जो है प्रैक्टिस में लाया जाए। या फिर हठ योग की जो एक सबसे इम्पोर्टेंट जो एक जो जो सभी को पता है, वो सभी को एटलीस्ट जानते भी होंगे, जिसको हम कहते हैं सूर्य नमस्कार। अगर हम सूर्य नमस्कार को जो है थोड़ा सा उस उससे भी शुरुआत करें तो भी चीज़ें जो हैं बदलाव जो है चीज़ें होनी शुरू हो जाती हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि स्पिरिचुअलिटी को सोचना नहीं है, स्पिरिचुअलिटी को जीना है, उसको प्रैक्टिकलिटी में जो है उतारना है। वहां पे जो है चीज़ें जो है बदलनी शुरू हो जाती हैं।
तो इस चीज़ का जो है ख्याल रखेंगे तो फिर हमारे जीवन में जो प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी है वो घटनी शुरू होती है। अभी के लिए जो है मैक्सिमम लोगों के लिए जो स्पिरिचुअलिटी है वो काल्पनिक है। उस कल्पना से बाहर आना है, क्योंकि वो कल्पना और कुछ नहीं है, एक आपने एक सपने से दूसरे सपने में प्रवेश कर गए। पहले सपना लेते थे संसार का, आप सपना ले रहे हो प्रभु का, अब सपना ले रहे हो स्पिरिचुअलिटी का, अब सपना देख रहे हो कि तुम स्पिरिचुअल हो गए हो, कि तुम विचारों को देख रहे हो, कि तुम्हारे रूट चक्रा में कुछ जो है सेंसेशन हो रही है। तो इस चीज़ से थोड़ा सा केयरफुल रहना है पूनम, क्योंकि बहुत बारी जो है तुम्हारे को ये फंसा देगा, ये तुम्हें जो है और जकड़ा देगा और उलझा देगा।